हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी से शेयर करूँगी ड्रम स्टिक यानी कि sahjan ki sabji की रेसिपी, जिसे मैंने सरसों डाल के बनाई है। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। सभी के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, तो इसे खाना चाहिए सबको। डॉक्टर भी इसे बोलते हैं सभी को खाने के लिए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ले लिया है मैंने 250 ग्राम सहजन और इसे इस तरीके से काट लिए हैं और फिर अच्छे से धो लेती हूँ। और कढ़ाई तेल गरम हो चुका है, इसमें मैं डाल दूँगी। थोड़ा सा इसे फ्राई करूँगी, तब तक ये फ्राई हो रहा है। आलू काट लेते हैं। तो आलू मैंने ले लिया है, छोटे साइज़ के लिए हैं, आप चाहे तो बड़े साइज़ की भी ले सकते हो। और छिलके के साथ ही मैं ले रही हूँ, क्योंकि इस सब्ज़ी में ना छिलके के साथ ही अच्छी लगती है। और आलू प्याज मैंने काट लिए हैं और इसे बीच में चला लेते हैं। तो देखिए थोड़ा सा और इसमें फ्राई हो जाए तो मैं आ, निकाल लूँगी बाहर, ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है। तो देखिए ये हो चुका है, अब बाहर निकाल लेते हैं। इसमें और तेल डाल लेंगे, एक सूखा मिर्च, एक तेज़पत्ता और फ़ोरन के लिए पचफोरन डाल लिया है, हींग डाल लिया है। और हींग हमारे डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, तो सारे चीज़ में मैं हींग यूज करती हूँ। और प्याज मैंने डाल लिया है, एक बड़े साइज़ की प्याज लिया है और इसे गोल्डन होने तक पकने देती हूँ। तो देखिए प्याज पक चुका है, अब इसमें आलू को डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स करके ढक्कन लगा देंगे। तो दो मिनट इसे ढक्कन लगा के पका लेंगे। फिर इसमें मसाले सब डाल लेते हैं। तो ले लिया है हमने अदरक लहसुन का एक चम्मच पेस्ट और इसे डाल लूँगी। अब सूखे मसाले ले लिया है, एक, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच, मिर्च पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर है। आप तीखा वाला खाते हो तो तीखा वाला ले सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार ले लीजिएगा। और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और पानी डाल लेंगे। सूखा मसाला पकने के लिए पानी चाहिए होता है। तो देखिए इसे मिक्स करके ढक के पकाऊंगी और ढक्कन लगा के धीमी आंच पे ही पकाऊंगी। तब तक आलू भी अच्छे से पकेगा और मसाला भी हमारा अच्छे से भून जाएगा। तब तक पकाएंगे जब तक कि इसे तेल अलग ना हो जाए। तो ढक ढक के ही पकाएंगे तो दोनों हमारे काम हो जाएंगे। तो देखिए आलू भी पक चुका है, तेल इससे अलग हो चुका है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए सहजन को डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से मिला देंगे और फिर इसे एक ढक्कन लगा के इसे भी थोड़े दो मिनट पका लेंगे।
ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होता है। आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को बहुत टेस्टी बनता है। अब हम क्या करेंगे, ले लिया है हमने सरसों पीस लिया है और इसमें डाल देंगे और साथ ही साथ पानी डाल देंगे। हम, मैं इसी तरह से बनाती हूँ। और पानी अपने ग्रेवी के अनु, जितना ग्रेवी आप रखना चाहते हैं उतना आप रख लीजिएगा और अच्छे से मिला देंगे मसाले को। और फिर इसमें अच्छा एक गैस के फ्लेम को तेज़ कर देते हैं। तब तक ये इसमें बॉयल आ रहा है। तो देखिए ये उबाल इसमें आ गया है। अब हम इसे क्या करेंगे, धीमी आंच कर देंगे और ढक्कन से ढक देंगे। तब तक ये अच्छे से पक जाएगा। देखिए हमारा पक चुका है, सब्जी अच्छा बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डाल लेते हैं, मिक्स कर लेंगे और फिर ये सब्जी बनके हमारा तैयार हो चुका है। आप इसे चावल के साथ खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। कैसी लगी मेरी वीडियो, ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।